नमस्कार दोस्तों वास्तु ग्यान में आपका स्वागत है ब्रस्पती देव सौर मंडल के सबसे बड़े और सबसे शुब ग्रह होते हैं देव गुरू ब्रस्पती का रत्न पुखराज कहलाता है वैदिक जोतिश में पुखराज पांच रत्नों में से प्रमुक स्थान रख के अपनी नीचली सतय से धारक के शरेण में स्थान अंत्रित कर देता है जिस कारण व्यक्ति के औरा में ब्रस्पती का प्रभाव पहले की तुलना में भढ़ जाता है ब्रस्पती देव ही विवहा और संतान के कारक होते हैं इसलिए पुखराज धारन करने से विवाहिक सु इसलिए यह रत्न शिक्षा के शेत्र में भी सफलता प्रदान करता है ज्यान और शिक्षा के शेत्र से जुड़े लोगों को पुखराज अवश्य ही धारन करना चाहिए पुखराज धारन करने से व्यक्ति को स्वास्तेलाब मिलता है जिन रोगों में दवाईयां काम ना कर रही हों तो पुखुराज धारण करने से अनेका अनेक प्रकार के शारीरिक मांसिक बौधिक और दैव्य कस्टों से मुक्ति मिल सकती हैं बहुत से रतन व्यपारी अधिक मुनाफे के लालश में कोई भी पीला पत्थर पुखुराज बताकर ग्रह को पकड़ा देते हैं अगर धूप में सफेद कपड़े पर रख देने से असली पुखुराज में से पीली किरने फूट पड़ती हैं आग में तपाने पर असली पुखुराज तड़कता नहीं है साथी उसका रंग बदल कर एकदम सफेद हो जाता है पुखुराज धारन करने से पूर्व ब्रसपती से संबंदित पीली वस्तूओं जैसे केला, हल्दी, पीले कपड़े, चने की दाल तता शकर आधी का दान अवश्य करना चाहिए वैदिक जोतिश के अनुसार इस नरत्न का प्रभाव व्यक्ति के वजन के अनुसार होता है अगर आपका वजन 50 किलोग्राम से जादा है तो पुष्य नक्षत्र में प्राते सूर्य उदे से 11 बजे के बद्धे दायनी हाथ की तरजनी उंगली में धारन करना चाहिए पुकराज को तीन महीने में एक बार अच्छी तरह से साफ कर ले रा चाहिए अंगूटी को दूद, गंगजल, शहद और शकर के गोल में डाल दें ऐसा करने से उसकी सारी अशुदिया दूर हो जाएंगी, इसी के साथी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिष्टिदारों के साथ शर कीजिए और सबस्क्राइब कीजिए, साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सकें, धन्यवाद दोस्तों